आपके फ़ोन में youtube nahi chal raha hai, ये वाला error आ रहा है। आपका फ़ोन सैमसंग का है, ओप्पो का है, रियलमी, वीवो या किसी भी कंपनी का आपका फ़ोन हो, आपके फ़ोन में दोस्तों youtube चलेगा, youtube पर आप वीडियोस देख पाएंगे। अगर आपको switch to youtube.com की problem आ रही है, आपने सब कुछ करके देख लिया है, कुछ टाइम के लिए ये error हटता है, उसके बाद दोबारा आ जाता है, तो आप इस error को हमेशा के लिए हटा सकते हैं और आप आसानी से अपने फ़ोन में youtube पर वीडियोस देख सकते हैं। मैं आपको दो आसान तरीके बताऊंगा। सबसे पहले आपको अपने फोन में क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है। इसके बाद यहां पर आपको सर्च बार में टाइप करना है m dot youtube dot com। मैं आपको दिखा देता हूं, आपको टाइप करना है m dot youtube dot com। ये टाइप करके आपको ये वाले एरो पर क्लिक करना है, ये सर्च हो जाएगा और ऐप के अंदर दोस्तों यहाँ पर youtube ओपन हो जाएगा। आप देखेंगे यहाँ पर youtube ओपन हो गया है। अब क्या करेंगे, हम youtube का एक नया ऐप बनाएंगे, क्योंकि youtube ऐप के अंदर वीडियोस तो हम देख नहीं पा रहे हैं, बार-बार switch to youtube.com का error आ रहा है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक नया youtube ऐप बना लेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, ऊपर में आपको यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऐड टू होम स्क्रीन, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको इसे रीनेम करना है, होम को हटाकर youtube रहने देना है और आपको यहाँ पर ऐड पर क्लिक करना है। ऐड पर क्लिक करने के बाद आपको बैक आना है। यहाँ पर आपको स्क्रीन को इस तरह से स्लाइड करना है। तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक नया youtube का ऐप दिखाई देगा। आपको इस पर लॉन्ग प्रेस करना है और इस तरह से यहाँ पर होम स्क्रीन पर लाकर छोड़ देना है। अब जब भी दोस्तों आपको youtube पर वीडियो देखना है तो आपको youtube ऐप को ओपन नहीं करना है, आपके फोन में youtube नहीं चलेगा क्योंकि आपका फोन बहुत ज्यादा पुराना हो गया है। ये जो error आ रहा है दोस्तों ये इसलिए आ रहा है कि आपका फोन बहुत ज्यादा पुराना हो गया है। youtube का जो नया वर्जन है आपके फोन को सपोर्ट नहीं कर रहा है, तो youtube आपके फोन में नहीं चल रहा है। तो यहां पर आपको क्या करना है, एक नया youtube ऐप बनाना है। यहां पर हमने बना लिया, अब आपको इसे ओपन करना है। इसे ओपन करने के बाद सीधा youtube ऐप ओपन हो जाएगा। अब यहां पर दोस्तों आप youtube पर वीडियोस देख सकते हैं कुछ इस तरह से, जिस तरह से हम youtube पर वीडियो देखते हैं सेम इसी तरह से आप youtube पर वीडियो देख सकते हैं। यहां से आप बैक आ सकते हैं। यहां पर दोस्तों आप शॉर्ट वीडियो भी देख सकते हैं। यहां पर आप देखेंगे शॉर्ट वीडियो भी आपको देखने के लिए मिल जाएगी। ठीक है, अब यहां से बैक आते हैं। यहां पर ये वाले आइकॉन पर क्लिक करेंगे तो यहां पर आपको और भी फीचर्स देखने के लिए मिल जाएंगे youtube के। इस तरह से दोस्तों आप youtube यूज कर सकते हैं अपने फोन में। इसे बंद करना है, इस तरह से बंद कर देना है, दोबारा ओपन करेंगे दोबारा ओपन हो जाएगा। ठीक है, ये थी हमारी पहली ट्रिक। अगर आपके फोन में youtube चल ही नहीं रहा है, बार बार आपको यही वाला error आ रहा है switch to dot com वाला, यहां पर आपको दिखा देता हूं switch to youtube.com वाला error आपको बार बार आ रहा है, तो पहली वाली ट्रिक करेंगे, यूज करेंगे तो दोस्तों आप आसानी से youtube को यूज कर पाएंगे। अब मैं आपको दूसरी ट्रिक बता देता हूं। आपको क्या करना है, अपने फोन की सेटिंग्स में आना है। इसके बाद यहां पर आपको नीचे आना है, यहां पर आपको ऐप्स सेटिंग में आना है।
इसके बाद यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगी मैनेज ऐप्स, या हो सकता है आपके मोबाइल की सभी ऐप्स आपको यहाँ पर दिखाई दे, या फिर आपको यहाँ पर मैनेज ऐप्स या ऐप मैनेजमेंट या ऐप लिस्ट, इन तीनों में से एक सेटिंग मिलेगी, आपको इसे ओपन करना है। तो यहाँ पर आपके मोबाइल की सभी ऐप्स आपको दिखाई देगी। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, ऊपर सर्च बॉक्स में आपको सर्च करना है youtube। जैसे कि हम सर्च कर लेते हैं youtube, तो आप देखेंगे youtube आ गया, इसे ओपन करना है। आप देखेंगे youtube की ऐप इन्फो की सेटिंग ओपन हो गई है। अगर इस तरह से आपके फोन में सेटिंग ओपन नहीं हो रही है तो मैं आपको एक दूसरा तरीका बता देता हूं। आपको क्या करना है, youtube ऐप पर एक सेकंड के लिए दबाना है। यहां पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऐप इन्फो, आपको इसे ओपन करना है। अब यहां पर दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, नीचे क्लियर डेटा पर क्लिक करना है। इसके बाद दोस्तों यहां पर आपको क्लियर कैच कर देना है और क्लियर डेटा भी कर देना है। यहां पर दोस्तों अगर आप क्लियर ऑल डेटा करेंगे तो इससे क्या होगा, youtube के अंदर जितने भी बग्स होंगे वो सारे डिलीट हो जाएंगे। इसके साथ साथ जो आपने ऑफलाइन वीडियो डाउनलोड कर रखी है वो भी डिलीट हो जाएंगे। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो यहां पर आपको क्लियर ऑल डेटा कर देना है, ओके, ठीक है। अगर आपको क्लियर ऑल डेटा की सेटिंग यहां नहीं मिल रही है तो ऊपर मिल जाएगी, डेटा यूजेज में आएंगे तो यहां पर आपको क्लियर डेटा की सेटिंग मिल जाएगी, ठीक है। ये सेटिंग आपको करना है। इसके बाद आपको नीचे में एक सेटिंग मिलेगी दोस्तों, अनइंस्टॉल ऐप्स, सॉरी यहां पर आपको सेटिंग मिलेगी अनइंस्टॉल अपडेट्स, ये वाली सेटिंग आपको मिलेगी, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहां पर ओके पर क्लिक कर देना है। जैसे आप ओके पर क्लिक करेंगे तो youtube ऐप बंद हो जाएगा। यहां पर मैं दोबारा से क्लिक करता हूं तो आप देखेंगे यहां पर ये ऐप बंद हो गया है, आप देखेंगे ऐप बंद हो गया है, ठीक है। अब दोस्तों आपको क्या करना है, दोबारा से आपको youtube ऐप को ओपन करना है। दोबारा से आप youtube ऐप को ओपन करेंगे तो दोस्तों आप देखेंगे आपके फोन में youtube ऐप चलना शुरू हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर youtube का जो ओल्ड वर्जन है दोबारा से आ गया। अब यहाँ पर हम youtube पर वीडियोस देख पाएंगे, ठीक है। अगर ये ट्रिक भी आपके फोन में काम नहीं कर रही है तो आपको एक काम करना है, प्ले स्टोर में जाना है और यहाँ पर सर्च करना है youtube। youtube सर्च करने के बाद आपको यहाँ पर, सॉरी, यहाँ पर आपको youtube सर्च करना है और youtube ऐप को अपडेट कर लेना है। अगर कोई अपडेट आया है तो आपको अपडेट कर लेना है। तो ये दो तीन ट्रिक दोस्तों आप यूज करेंगे, इसके बाद आपके फोन में youtube चलना शुरू हो जाएगा।